Hello everyone, welcome to our new video. My name is Deepak and today I am going to discuss about the all seven ongoing application from Central University and State University. यहाँ पर संक्षिप्त में सभी जानकारी ब्रीफ में हम आपको जल्दी से डिस्कस करेंगे कि कहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म है, कौन आवेदन कर सकता है, क्या लास्ट डेट रहेगी, फीस कितनी लगेगी एंड कौन कौन एग्जेम्प्ट होगा एंट्रेंस एग्जाम से, किसे एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। तो तीन Central University एंड साथ में आपको चार स्टेट यूनिवर्सिटी के एप्लीकेशन के बारे में बताएंगे। अभी इनकी लास्ट डेट काफ़ी बची हुई है तो आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। हो सकता है ना पता हो तो वीडियो को एंड तक देखिएगा एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिलता है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है आपके सब्जेक्ट एंड Research Methodology के साथ। इसमें मैं central university and state university को इंक्लूड करके इकट्ठा करके उसे रखा गया है एंड हमने डिस्क्रिप्शन में भी उसे लिखा हुआ है। और वो पेपर जो है आपको जेएनयू के एंट्रेंस एग्जाम में हेल्प जरूर करेंगे क्योंकि एमसीक्यूज हैं एंड सभी PhD एंट्रेंस एग्जाम के लिए वो काम आएंगे। बट आप अगर कहें कि सिर्फ जेएनयू का पेपर चाहिए तो वो अभी नहीं है, ठीक है। तो बढ़ते हैं इस नोटिफिकेशन को देखते हैं फटाफट। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे Central University के एप्लीकेशन की। तो पहला जो यूनिवर्सिटी है वो है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जेएनयू दिल्ली। इसका एप्लीकेशन एंट्रेंस एग्जाम वाला जो है वो अभी लेटेस्ट स्टार्ट हुआ है। इसकी लास्ट डेट 20 नवंबर है। इसका ऑलरेडी एप्लीकेशन आ चुका था जून या जुलाई के मंथ में और इसके एप्लीकेशन जो थे वो वो ओनली जेआरएफ के लिए थे। लेकिन जो अब ये एप्लीकेशन आया है ये है ओनली पीजी और नेट कैंडिडेट के लिए, मतलब ये सभी के लिए है, इसमें सभी लोग भर सकते हैं। लेकिन जो जैसे कि जेआरएफ वाले रहेंगे उनको इस एप्लीकेशन के थ्रू एग्जाम्पशन नहीं मिलेगा। अगर आप ये एप्लीकेशन भर रहे हैं तो आप एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा आपको, ठीक है। अगर आप नहीं देंगे और आपने पिछला एप्लीकेशन भरा है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप डायरेक्ट इंटरव्यू के थ्रू जाइए, वो ठीक है, अगर आपने पिछला आवेदन किया है तो, ठीक है। और इसकी सेपरेट वीडियो बनी हुई है, आप उसको देख भी सकते हैं। यहाँ पर कोई एग्जाम्पशन नहीं है एंट्रेंस एग्जाम से। एप्लीकेशन फ़ी 500 है और सभी कैंडिडेट के लिए है। दूसरा एप्लीकेशन है Central University of Himachal Pradesh का एंड ये जो है हिमाचल प्रदेश स्टेट में है। इसकी लास्ट डेट 6 नवंबर 2022 है और इसमें जो है नेट जेआरएफ वाले जो ही हैं वही सिर्फ आवेदन कर सकते हैं एंड नेट वालों को एग्ज़ाम देना होगा। जेआरएफ वाले जो कैंडिडेट होंगे वो एग्जेम्प्ट होंगे एंट्रेंस एग्जाम से, ठीक है। अगर जिन्होंने Central University of Himachal Pradesh का पिछला एग्ज़ाम दिया है वो भी इसमें एलिजिबल हैं, लेकिन उन्हें भी एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा, ठीक है। तो आप इस नोटिफिकेशन को भी जाकर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से देख सकते हैं। तीसरा यूनिवर्सिटी है Central University ऑफ गुजरात। इसकी लास्ट डेट 10 नवंबर 2022 है एंड इसकी एप्लीकेशन फ़ी पंद्रह सौ रुपये है। इसमें भी सभी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, बट इसमें कोई भी एग्जाम्पशन अवेलेबल नहीं है। किसी को भी एंट्रेंस एग्जाम से छूट नहीं दी जाएगी। सभी लोगों को एंट्रेंस एग्जाम देना होगा, चाहे आप जेआरएफ हो चाहे नेट हो, आप सभी लोग आवेदन कीजिए, लेकिन एंट्रेंस एग्जाम आपको देना पड़ेगा, ठीक है।
अगली जो यूनिवर्सिटी हम बताने जा रहे हैं अब स्टेट यूनिवर्सिटी से बताएंगे, जो कि चौथी है, डिब्रूगढ़ यूनिवर्सिटी। ये आसाम में है। इसकी लास्ट डेट 30 नवंबर 2022 है। एक तारीख से एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है। एप्लीकेशन ये जो है वो सभी कैंडिडेट के लिए है, चाहे आप नेट वाले हों, चाहे जेआरएफ वाले हों, चाहे ओनली पीजी हो। लेकिन यहाँ पर नेट और जेआरएफ वालों को एग्जाम से छूट दी जा रही है। ये डायरेक्ट इंटरव्यू देंगे। एप्लीकेशन की फ़ीस सभी के लिए पाँच सौ रुपये है, ठीक है। इसमें सीटों की डिटेल्स भी दी गई, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाकर आप देख सकते हैं। अगली यूनिवर्सिटी है पांचवी, कोल्हान यूनिवर्सिटी झारखंड। ये कोल्हान यूनिवर्सिटी चाईबासा इसका नाम है, ये झारखंड में है। लास्ट डेट इसकी 20 नवंबर 2022 है। एप्लीकेशन यहाँ पर सभी के लिए है, ठीक है। जो भी नॉनली पीजी नेट जेआरएफ हैं सब आवेदन कर सकते हैं, लेकिन नेट या जेआरएफ वालों को यहाँ पर एग्जाम से छूट मिल रही है, ठीक है। तो ये 20 नवंबर है और ये झारखंड की यूनिवर्सिटी है। अगली यूनिवर्सिटी भी झारखंड से ही है, स्टेट यूनिवर्सिटी है एंड अच्छी खासी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हमने सब आपको बता रहे हैं जो स्टेट यूनिवर्सिटी की है। यहाँ पर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी यूनिवर्सिटी, ये रांची झारखंड में है एंड इसकी लास्ट डेट 11 नवंबर 2022 रखी गई है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर थोड़ा अलग अलग है। जो नॉन नेट या जेआरएफ वाले हैं, नॉन मतलब कि जो सिर्फ ओनली पीजी वाले हैं, जिनके पास नेट जेआरएफ डिग्री नहीं है, सर्टिफिकेट नहीं है, वो चार हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ी देने देंगे। एंड एप्लीकेशन उनके लिए जो नेट या जेआरएफ क्वालिफाई हैं उनको यहाँ पर छः सौ रुपये एप्लीकेशन देना होगा, एप्लीकेशन फ़ी, और इन्हें एग्जाम से भी छूट दी जाएगी, एंट्रेंस एग्जाम से, ठीक है। तो ये सिक्स नंबर था। अगली यूनिवर्सिटी है आखिरी, सरदार पटेल यूनिवर्सिटी, ये मंडी हिमाचल प्रदेश में है और यहाँ पर जो है 10 नवंबर 2022 लास्ट डेट है। 1500 एप्लीकेशन फ़ी है, लेकिन यहाँ पर सब्जेक्ट कम है, पाँच सब्जेक्ट हैं, वो भी साइंस के हैं, 20 सीट अवेलेबल है साइंस और आर्ट के भी, और social science department of sociology से भी सीटें हैं, ठीक है। एप्लीकेशन सभी के लिए है, चाहे आप नेट हो, चाहे जेआरएफ हो, चाहे ओनली पीजी, लेकिन नेट या जेआरएफ वालों को एग्जाम्प्ट किया जाएगा, एंट्रेंस एग्जाम से छूट दी जाएगी, ठीक है। तो ये कुल सात एप्लीकेशन थे, दो हमने हिमाचल प्रदेश से बताया, दो रांची और झारखंड यूनिवर्सिटी झारखंड से, ठीक है, और बाकी गुजरात और दिल्ली थी। और इस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म था। इन सभी को आपने देखा। अगर आपको लगता है कि एप्लीकेशन के लिए नोटिफिकेशन देखनी है तो यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं, या हमारी जो लेटेस्ट वीडियोज़ हैं लगभग इस मंथ की, अक्टूबर मंथ तक की, आप उसे देख सकते हैं लेटेस्ट वीडियोज़ में जाके, तो आपको वहाँ पर इसकी वीडियो मिल जाएंगी, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर नोटिफिकेशन मिलती है। हम एक वीडियो लाएंगे अपकमिंग एप्लीकेशन फॉर्म की, ठीक है। तो अभी जो कुछ एप्लीकेशन फॉर्म आने वाले हैं उसको भी डिस्कस करेंगे। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेना है तो जाकर ले सकते हैं। कोई क्वेरी है तो टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, वहाँ से आपकी बातें सुन ली जाती हैं जल्दी से। आप व्हाट्सएप पे इंक्वायरी कर सकते हैं, ईमेल के माध्यम से कर सकते हैं, जैसा आपको वाजिब लगे। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।